क्या करना है, फोल्ड कर लेना है, जिस तरीके से हम जो है गज बनाने के लिए इसको कट करते हैं, ठीक है। ये आपके पास कॉर्नर से कॉर्नर और इस तरीके से आपने एक समोसे की तरह का इसको जो है तिकोन की शक्ल का आपने इसको बेंड करके और अच्छी तरीके से प्रेस कर देना है। ये आपके पास इस तरीके से, ठीक है। ये आप लोग के पास अब आपके पास बेंड हो गया और आपने क्या करना है, इसको दोबारा से डबल फोल्ड करना है इस तरीके से, ये फिर से आपके पास और ये आपके पास फोल्ड हो गया। ये 25 बाय 26 जो है बेसिकली तावा के लिए शीट होती है, ठीक है। 25 बाय 25 शीट में से आपका तावा निकलता है, तो ये 25 बाय 26 की शीट है, अच्छे पेपर की, ठीक है। अच्छा बटर पेपर है, वाइट पेपर जो है। और ये आपके पास 14 इंच की जो है इसका गज़ का निशान लगा रहे हैं, चौदह दूनी अट्ठाईस, तो अट्ठाईस इंच की जो है गज़ होता है तावे का। तो ये आपके पास चौदह इंच का निशान लगा कर एक्स्ट्रा पेपर को इस तरह बेंड करके उस पर निशान लगा दिया, ठीक है। अब हम इसको क्या करेंगे, एक्स्ट्रा पेपर को कैंची की मदद से काट देंगे। ये आपके पास एक्स्ट्रा पेपर कट हो गया। अब आपने इसको ओपन कर लेना, ठीक है। ये आप लोग के पास, ये आप लोग के सामने है, ठीक है। अब यहाँ पर नीचे के हिस्से को हम क्या कर रहे हैं, कॉर्नर और यहाँ पर जहाँ पे कट है, इधर से कट के करीब जहाँ हमने कट लगाया था उधर, और उधर बिल्कुल जो है राइट साइड पर बिल्कुल कोने पर, लेफ़्ट साइड पे आपका पेपर देखे ज़्यादा है, जबकि राइट साइड पे बिल्कुल कॉर्नर के करीब, ठीक है, उसको ले जाकर बेंड किया हुआ है, ठीक है। तो ये इस तरीके से इसकी शेप बनाते हैं। ये इसका नीचे वाला हिस्सा होता है, लोअर पार्ट, तो उसको इस तरीके से बेंड करते हैं। ये आपके पास पेपर बेंड करके निशान लगा लिया हमने, नज़र आ रहा है आपको, ठीक है। अब आपने क्या करना है, इसको कट कर लेना है, एक्स्ट्रा पेपर को अलग कर लेना है। ये आप लोग के पास एक्स्ट्रा पेपर कैंची की मदद से आप आराम से इसको कट कर लेंगे, एहतियात से करेंगे, कोई इसमें मुश्किल नहीं होती, ठीक है। थोड़ा सा एक ही पैटर्न पर सारी kites बनती हैं, आप लोग के साथ शेयर करता हूँ, इसलिए फर्मा वगैरह नहीं, हर बार इसी तरीके से बनाता हूँ ताकि जो मेरे दोस्त फ़र्स्ट टाइम वीडियो देखें उन्हें भी समझ आ जाए। अब यहाँ से जो है मिड लाइन से थोड़ा सा नीचे से गोलाई शुरू की थी और ये आपके पास ऊपर तक हल्की हल्की गोलाई के साथ ये आपके पास, ये देखें, ये आपके पास पेपर ख़त्म साइड पे कर दिया और ये आपके पास ये फर्मा मुकम्मल रेडी हो गया। अब आपने क्या करना होता है, यहाँ पे कट ये जो लगा रहा हूँ ये जो है आपके पास तीले के लिए, और ये जो दूसरा कट लगाया है ये आपके पास धागे के लिए, ठीक है। यानी धागा इसमें कवर होता है, उसमें तीला कवर होता है, इसमें धागा कवर होता है जो हम उस पर लगाते हैं पतंग पे। ये आप लोग के पास देखें, परफेक्ट फर्मा आपका रेडी हो गया तावे का, बेहतरीन है, ठीक है। अब हमने क्या करना है, अब हमने इसका जो है गज़ या कमान लगाना है या फिर इसका डिज़ाइन बनाना है, कोई तो डिज़ाइन बनाते हैं। तो डिज़ाइन के लिए यहाँ पर मैं पेंसिल की मदद से, शायद आपको नज़र ना आ रहा हो, यहाँ पर एक, ठीक है, पेंसिल से रफ सा ड्रॉ कर रहा हूँ स्केच जिसको हम काटेंगे, ठीक है। तकरीबन यहाँ पर आप अपने अंदाजे से कर सकते हैं, या आपके पास कोई शेप कटी हुई हो तो आप उसको वहाँ पर रख कर यानी डबल फोल्ड करके मीट के हिसाब से और आप उसको भी कर सकते हैं। लेकिन मेरे पास कोई शेप कटी हुई नहीं थी तो मैंने इस तरह रफ सा पेंसिल से स्केच कर लिया ताकि मुझे आइडिया हो जाए कि मैंने कहाँ से कट करना है। या अब उसी निशान पर जो है मैं इसको कट कर रहा हूँ। तो ये आपके पास हार्ट शेप मैंने बनाई है, तो उसको कोशिश की हार्ट शेप बने तो उसको कट कर रहे हैं। अब हम ये हार्ट शेप आपकी पेपर का फर्मा मुकम्मल बन गया था हमारा, हम उसमें से काट रहे हैं, ठीक है। <clears throat> तो ये आप लोगों के पास जहाँ निशान है आपने उस तरीके से इजीली काट लेना है, ठीक है। कोई टेंशन नहीं लेनी, आराम से एहतियात से काटें, इसमें कुछ नहीं होता। ये आप लोग के पास ये देखें, ये हार्ट हमने इसमें से अलग कर लिया, ये आप लोग के पास काट लिया हमने, ये आपके पास ये देखें, ठीक है। अब इसको हमने यहाँ पर काट लिया, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, और कलर भरेंगे, ठीक है। ये आपके पास रेड और ग्रीन है, ठीक है। तो ये आप लोग के पास रेड और ग्रीन पेपर को इस तरीके से इकट्ठा जोड़ लगा के आप इस तरह फोल्ड कर लिया और इसको अंदर रखेंगे और ऊपर वाइट पेपर को जो हमने कट किया था उसे रख कर इसको ये पेपर क्लिप लगा देंगे, ठीक है, ताकि ये स्लिप ना हो, फिसले ना और एक जगह पर फिक्स रहे। अब यहाँ पर आपने क्या करना है, इसको थोड़ा सा ऐसे आधे इंच बाहर से काटना है। देखें आप, आपके सामने है, मैं भी थोड़ा सा पेपर को बाहर रख के काट रहा हूँ, ये आप लोग के पास नज़र आ रहा होगा। उसकी वजह यह है कि अगर आप बिल्कुल बराबर काट लेंगे तो वो उसमें फ़िक्स नहीं होगा और जो है वो आपका जोड़ लगेगा नहीं। तो हमेशा जो आपके कट कटा हुआ है आपका, यानी जो भी आप पीस फर्मे में से काटते हैं उसके बाद जो है आप उससे थोड़ा सा एक्स्ट्रा पेपर ही काटेंगे, ठीक है। हर तरफ से ये आप लोग के पास आपने इसको हल्के हल्के से क्या करना है, इसको गोलाई करते जाएंगे, ठीक है। ये आप लोग के सामने है, इजीली आप एहतियात से करेंगे, ठीक है। जल्दबाजी की कोई ज़रूरत नहीं होती, जो काम एहतियात से करेंगे वो खूबसूरत होगा। जल्दबाजी में जो है आपका काम ख़राब हो सकता है, ठीक है। दोबारा से हमें दोबारा शुरू से नए सिरे से मेहनत करनी पड़ सकती है, तो इसलिए एहतियात से काम करें। थोड़ा थोड़ा पेपर बाहर छोड़ते हुए हम इसको उसी शेप पर काट रहे हैं। ये देखें, ये आपका मैंने काट दिया, ठीक है। एक्स्ट्रा पेपर को साइड पे करके और ये आपके पास, ये हमारे पास आ गया हार्ट शेप, ठीक है, दो कलर में, रेड और ग्रीन में। अब हमने क्या करना है, इसको यहाँ पर लगा देंगे इस kite के जो हमने हार्ट काटा था इसमें से उसी की जगह पर। ये देखें, अब इसको लेवी लगा कर आप एहतियात से उसके ऊपर पूरा पेपर आपका नीचे वाला जो है फर्मे वाला वो पूरा स्ट्रेच होना चाहिए, उस पर रख के, ठीक है। ये आपके पास गज़ वाला तीला लेवी की मदद से हम चिपका रहे हैं। गज़ जो है आपका बिल्कुल सीधा होना चाहिए, अगर आपका गज़ सीधा नहीं होगा तो वो जो है आपके पतंग को बैलेंस को आउट करेगा, इसलिए कोशिश करें कि गज़ आपका बिल्कुल सीधा हो।
ठीक है। अक्सर लोग कमान पे जो है वो ध्यान करते हैं कि वो बेहतर होनी चाहिए, मज़बूत होनी चाहिए, लेकिन गज़ का जो है वो ध्यान नहीं करते। गज़ भी आपका बिल्कुल सीधा होना चाहिए। जितना आपका गज़ सीधा होगा, मज़बूत होगा, जान आपके पेपर पे रहेगी और आपका जो है पतंग वो जानदार बनेगा। ये आपके पास ये देखें, ये अब हमारा डिज़ाइन भी रेडी हो गया। अब हमने इसको गज़ लगा दिया, अब हमने इसको कमान लगानी है, ठीक है। गज़ हमारा अट्ठाईस इंच का था तावे के लिए और कमान हमारी फोर्टी टू इंचज़ की है, ठीक है। फोर्टी टू इंचज़ की भी बनाते हैं कुछ लोग, फोर्टी इंचज़ की, अब तो थर्टी एट इंचज़ पे भी आ गए हैं, लेकिन मैं जो है कोशिश करता हूँ फोर्टी टू और फोर्टी इंचज़ की जो है वो तावे बनाता हूँ। जो मेरे पास वीडियोज़ हैं जितनी भी मैंने आपको बताई हैं तो उसमें मैंने यही साइज़ इस्तेमाल किए हैं, ठीक है। क्योंकि अपनी हॉबी के तौर पे मैं बनाता हूँ, चैनल के लिए बनाता हूँ, तो ये आप लोग के पास फोर्टी टू की जो है आपके पास कमान है। अब हम इसे लगाएंगे। लेवी लगा दिए। लेवी आपके पास सख्त होनी चाहिए, जैसे आपको नज़र आ रही है उसके निशान, ठीक है। ज़्यादा गीली नहीं होनी चाहिए ताकि पेपर आपका गीला होके कमज़ोर ना हो जाए। ये आपके पास यहाँ पर खुश्क थी आटे की तरह और उसको हमने लगा कर और उसके ऊपर हमने तीले को कमान का जो है वो रख के उसको कवर कर लिया पेपर के अंदर। ये आप लोग के पास कवर हो गया, ठीक है। अब आपने एक साइड से इसको अच्छे तरीके से मर्ज कर लें, यानी अच्छे तरीके से प्रेस करके उसको चिपका लें, ठीक है। एक आध मिनट आप दें और फिर उसके बाद आप दूसरी तरफ से, ठीक है। यहाँ से पेपर स्लिप होने का ख़तरा होता है तो एहतियात कीजिएगा। अगर आपकी लेवी पतली होगी तो वहाँ से पेपर जो है आपका फट जाएगा, उसमें जान ख़त्म हो जाएगी। तो लेवी जो है आप हमेशा कमान लगाते हुए लेवी ज़रा आपने जानदार रखनी है, यानी कि गाढ़ी रखनी है, आटे की तरह होनी चाहिए, ठीक है। ये आपके पास दोनों तरफ से मैंने इसको लेवी की मदद से लगा दिया। ये आप लोग के पास ये देखें, ये देखें खूबसूरत कलर कम्बिनेशन लग रहा है, ठीक है, वाइट और उसमें ग्रीन और रेड। तो ये हमारा जो है Pakistan तहरीक इंसाफ का एक किस्म का सिंबल भी है, तहरीक इंसाफ का, IMRAN KHAN साहब का। तो किसी की फरमाइश थी कि ये आपने बनाना है, मैंने आपको बताया कि मेरी हॉबी है बनाना, जस्ट जो है मैं उन्हीं के लिए बनाता हूँ जो यानी कि मुझे फरमाइश करते हैं, मुझे कहते हैं। तो कोई प्रोफेशन नहीं है कि प्रोफेशनली बनाता हूँ और सेल करता हूँ, तो जस्ट हॉबी है उसके लिए बनाया। ये आप लोग के सामने अब धागा लगा दिया था और उसको हम कवर कर रहे हैं धागे को, ठीक है, नीचे से और इसके चारों कोनों से आप इसके धागे के ऊपर जो है क्या करेंगे, पेपर चढ़ा देंगे, ठीक है। ये किसी ने फरमाइश की थी कि हमें इस तरीके से बना के दें, तो मेरी कोशिश होती है जो भी मुझे दोस्त फरमाइश करते हैं तो उनके मुताबिक वीडियो बना देता हूँ, ठीक है। तो ये वीडियो में देख के इंशाल्लाह <clears throat> जिस भाई ने भी फरमाइश की थी वो ख़ुद ही बना लेंगे, ये आप लोग के सामने, ठीक है। अब इसके बाकी कोने हो गए। अब इस साइड पर जो है धागा कवर करेंगे, ठीक है। धागा जो है वो मैं इस्तेमाल करता हूँ, वो सिंपल सिलाई वाला धागा होता है, कोई उसमें नहीं होता, बस मज़बूत होना चाहिए थोड़ा सा। वाइट कलर का धागा इसलिए आपको नज़र नहीं आ रहा, मैंने सिर्फ वाइट कलर का ही धागा रखा हुआ है, इस्तेमाल करता हूँ कभी कभी जब मैं kite बना रहा होता हूँ चैनल्स के लिए। तो ये आपके पास अच्छे तरीके से लेवी लगा के अब इसको यहाँ पे कवर कर रहे हैं। तीला हमारा कवर था, अब यहाँ पे हमने धागे को कवर किया पेपर के अंदर और अच्छे से प्रेस कर दिया, ठीक है। ये देखें बहुत ही खूबसूरत शेप में आपके पास ये पतंग रेडी है और कमान भी इसकी जानदार है, ठीक है, और गज़ भी इसका माशाल्लाह से बिल्कुल स्ट्रेट है। तो इंशाल्लाह जब ये इस्तेमाल होगी, उड़ाई जाएगी तो इंशाल्लाह बेहतरीन उड़ेगी। बहरहाल जो उड़ाते हैं उन्हें मैं जो है आपको बना के दे रहा हूँ। तो ठीक है, ये आपके पास चैनल पर बना दिया, अब आप इसकी मदद से ख़ुद भी बना सकते हैं घर में ईज़िली। उम्मीद है कि आपको ये पसंद आएगा और जो step by step आपको चीज़ें सिखाते हैं उससे आपका फ़ायदा होता होगा। ठीक है, एक हॉबी के तौर पर ये मेरा मशवरा है तो मैं इसको इस्तेमाल करता हूँ। ठीक है, आप हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। अगर आप भी चाहते हैं कि किसी डिज़ाइन की kite बनाई जाए तो वो आप हमें कमेंट में लिख कर दें, इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे कि हम उसे बनाएं। ये आप लोग के सामने ये kite रेडी हो गई है। अब हमने क्या करना है, अब हमने इसको आ, पान लगाना है। ठीक है, ये पान का आपके पास ब्लैक, ठीक है, और ये हमारे पास क्योंकि गज़ जो है वो अट्ठाईस का था तो इसलिए चौदह इंच या उससे थोड़ा सा बड़ा जो है हम इसका पान लगाएंगे। तो यहाँ पर मैंने साढ़े चौदह इंच का निशान लगाकर इस तरीके से इंची टेप की मदद से और इसको गोलाई देना शुरू कर दी। ये देखें, ये आपके सामने, ठीक है। अब आप इसको काट लेंगे, ये आप लोग के पास पान रेडी हो जाएगा। ठीक है, कोई मुश्किल नहीं है, आराम से आपने उंगली की मदद से आप इसको प्रेस करेंगे तो पेपर के ऊपर निशान आ जाता है, आप उस निशान पे इसको काट लेंगे। ये आपके पास इस तरीके से गोलाई हो जाएगी और ये आपका पान रेडी हो गया। ठीक है, ये देखें, ये आपके सामने पान रेडी हो गया। अब ये देखें, यहाँ पर थोड़ा सा इशू मुझे ये आ रहा था कि अगर इसी तरीके से मैं पान को लगा देता हूँ तो ये मेरा डिज़ाइन ख़राब कर रहा था, डिज़ाइन नहीं नज़र आएगा। तो मैंने क्या किया, इसको डिज़ाइन भी नज़र आए और पान भी यही लगे, मेरा पेपर ज़ाया ना हो, तो उसके लिए मैंने क्या किया, यहाँ से एक्स्ट्रा पेपर जो है उसको जो ऊपर आ रहा है डिज़ाइन पे मेरे, उसको बेंड करके और कट कर दूंगा। ठीक है, <clears throat> इससे क्या होगा कि यहाँ से जो है ये कट हो जाएगा और मेरे पास जो हार्ट शेप बनाई है मैंने वो फ्रंट से भी प्रोमिनेंट होगी और बैक साइड से भी। ठीक है, तो इसमें आपको इस तरीके से ये आप लोग के सामने इसको बेंड कर दिया और इसको अब हम काट लेंगे। और आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, आप हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें। हम वीडियोस बनाते हैं और बार बार आप लोगों से दरख्वास्त करते हैं कि अगर आपको लगता है कि कहीं कोई इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है या कोई चीज़ आप चाहते हैं कि हम उस पर काम करें तो आप हमें ज़रूर शेयर किया करें। ये देखें, ये अब डिज़ाइन भी आपका है और ये आपके पास इस तरीके से ये रेडी हो गया। ठीक है, अब आपने क्या करना है, अब आपने जो एडिशनल डेकोरेशन होती है वो हमने करनी है इसमें। इसको क्या कहते हैं, छोटे छोटे पीसेस जो है वो डिफरेंट कलर के, यानी कि जिस कलर के kite है उसी कलर के भी बाज़ लोग लगाते हैं, बाज़ लोग फैंसी जो है वो उस पर पन्नियाँ भी लगाते हैं गोल्डन या सिल्वर कलर की। तो ये मेरे पास येलो शीट थोड़ी सी थी तो उसी के पीसेस काट के मैं यहाँ पर लगा रहा हूँ, क्योंकि वाइट पर ये येलो मेरे पास पड़ा था तो मैंने कहा चलो इसी को इस्तेमाल कर लेते हैं। तो ये आप लोग के पास इसकी मदद से क्या होता है, आपकी पतंग की डेकोरेशन थोड़ी सी बढ़ जाती है और कुछ भी नहीं है। और जो है कुछ जगह जहाँ पर आपने कट लगाए होते हैं, बेसिकली हम उनको भी कवर कर रहे होते हैं। तो ये आप लोग के पास इस तरीके से ये हमने लगा दिया, ठीक है। और ये आप लोग के सामने आपको नज़र आ रहा होगा। तो ये इस तरीके से आप kites देखते हैं तो उसमें ये लगे हुए होते हैं, ठीक है। दो इस तरफ हैं, दो उस तरफ हैं, और दरमियान में यानी कमान पर भी चार होते हैं और गज़ पे जो है वो तीन होते हैं। तो कमान पे दोनों कॉर्नर्स पे नीचे और जहाँ पर कट हमारा धागे वाला होता है तो उस जगह पर मैं लगाता हूँ आमतौर पे। तो ये मैंने लगा दिया। अब उसके बाद जो है गज़ का जो है एक लगा हुआ है, तो गज़ के ऊपर भी दो और लगेंगे, एक नीचे बिल्कुल बॉटम पे, ठीक है, नीचे पैंदे में यहाँ पर जहाँ पर हमने पान लगाया था, और एक जो है वहाँ पर जहाँ पर आमतौर पर धागा बांध कर उड़ाया जाता है, ठीक है, डोर बांधी जाती है या केमिकल बांधा जाता है या धागा बांधा जाता है, तो वहाँ पर ये आपके पास इस तरीके से ये अब यहाँ पर भी लगा देंगे, ठीक है। ये आप लोग के पास पतंग रेडी होगी। उम्मीद है आप लोग को पसंद आएगी। अगर पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। कोई सजेशन हो तो ज़रूर दें आप हमें, हमें आपके सजेशंस का इंतज़ार रहेगा। दुआओं में याद रखिएगा। शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। Pakistan ज़िंदाबाद।